नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि नर्विता एंटी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है नर्विता एंटी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और नर्विता एंटी टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की नर्विता एंटी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए दर्विटा एंटी एक ग्रांड नेम है दर्विटा एंटी टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है दर्विटा एंटी टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन प्रेगाबेलिन 75 mg और 9 ट्रिप्टीलिन 10 mg होता है दर्विटा एंटी टैबलेट का उप् चुबने जैसी समवेधना होना, हातों व पैरों का सुर्ण पड़ जाना, मास पेशियों में कमजोरी होना और बिजली के करण्ट की तरह जटके के साथ दर्ध होना आधी लक्षन नियूरोपैथिक दर्ध होने पर हो सकते हैं. दाइबिटीज होने पर, शराब का अधिक सेवन करने पर, शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर, शरीर में कमजोरी होने पर, शरीर में खून की कमी होने पर और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर नियूरोपैथिक दर्ध होने का जोखिम अधिक हो जाता है. लेने की समस्या हो सकती हैं। इसके अलावा नर्विटा एंटी टेबलेट मिरगी और डोरों को भी कंच्रोल करने में मदद करती है। जिन व्यक्तियों को मिरगी या दोरे आते हैं। ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्तर अन्य दवाओं के साथ नर्विटा एंटी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा कमर में दर्ध होने पर, रीड की हड़ी में कोई चोट लगने पर और डाइबिटिक नियूरोपेथी होने पर भी डॉक्तर नर्विटा एंटी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में नर्विटा एंटी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में नर्विता एंटी टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे वजन का बढ़ना, नींद अधिक आना, सिर्दर्ध होना, सिर्चक्राना, कब्ज होना, मुँ में सुखापन होना, ध्यान लगाने में परेशानी होना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, घबराहट होना, ब्लड प्रेशर कम होना, हाथों वपैरों में सूजन होन आखों से धुंदला दिखाई देना, पसीना अधिक आना और शरीर में ठकान होना आधी साइड इफेक्स नर्विटा एंटी टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि नर्विटा एंटी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। नर्विटा एंटी टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर नर्विटा एंती टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। नर्विटा एंती टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नर्विटा एंती टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि नर्विटा एंती टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। नर्विटा एंती टैबलेट के साथ अंगूर, अंगूर का जूस या खट्टे फलो के जूस का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि नर्विटा एंती टैबलेट के साथ खट्टे फलो का सेवन करने की वज़ह से unwanted side effects हो सकते हैं। नर्विटा एंती टैबलेट की वज़ह से तवचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेदन शील हो जाती है, जिसकी वज़ह से सन्बन होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसलिए आपको तेज धूप में बाहर जाने से बचना चाहिए। अगर आपको किसी कारणवर्ष धूप में जाना भी पड़ता है, तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए। या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रयोग कर सकते हैं। दीन्द आने की समस्या ज्यादा गंभीर हो सकती हैं। और सीरियस साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर नर्विटा एंटी टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना नर्विटा एंटी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए नर्विटा एंटी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका नर्विटा एंटी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है